सर्दी खांसी जुकाम से छुटकारा पाने के लिए गले में हो रहे दर्द, खराश, चुभन, साथ ही छाती और गले में जमा बलगम को बाहर निकालने के लिए आपके साथ एक बहुत ही अच्छा gharelunuskhe शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको लेनी होंगी लौंग। तो यहाँ पर मैंने ली है आठ लौंग। लौंग की तासीर गर्म होती है, ये सर्दी खांसी जुकाम में बहुत फ़ायदा पहुँचाती है। अगर आप सर्दियों में डेली चाय में डालकर लौंग का सेवन करते हैं तब भी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। लौंग का इस्तेमाल करने से आपको खांसी में आराम मिलता है, साथ ही आपको जो जुकाम होता है, छींक आती है बार बार, साथ ही जो बलगम जमा है उस प्रॉब्लम से छुटकारा मिलता है। अब आपको यहाँ पर लेनी होंगी आठ काली मिर्च। जितनी लौंग ली है उतनी ही काली मिर्च लेंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है तो काली मिर्च का सेवन ज़रूर कीजिए, क्योंकि ये आपकी खांसी को दूर करने में बहुत ही लाभदायक है। अब आपको इसके साथ ही लेनी होंगी यहाँ पीपली। ये मैंने चार पीपली ली है, ये आपको किसी भी पुराने किराना स्टोर पर इजीली मिल जाएगी। आपके गले में बहुत दर्द है, चुभन हो रही है, बहुत ज़्यादा खांसी जुकाम हो रहा है, बलगम जमा है या सूखी खांसी है, उस सब में ये आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएंगी। अब यहाँ पर हमने काली मिर्च, लौंग और पीपली तीनों ही चीज़ों को डाल दिया है एक खलबट्टे के अंदर और इन्हें हम दरदरा सा कूट लेंगे। जब आप इस तरीके से कूट कर इनका इस्तेमाल करेंगे ना तो इनका पूरा पूरा लाभ हमें मिल सकेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से कूट कर इन्हें तैयार कर लिया है। अब आपको क्या लेना है, आपको यहाँ पर लेनी है एक मुलैठी। देखिए अगर बहुत ज़्यादा खांसी की समस्या आपको है तो मुलैठी का सेवन करना ना भूलें। साथ ही आपके गले में अगर दर्द है, चुभन है तो मुलैठी आपके लिए बहुत लाभदायक है। मुलैठी को आप कैसे इस्तेमाल करेंगे वो बताऊंगी। देखिए कभी-कभी बहुत तेज़ खांसी उठती है तो बस आप अपने मुंह में मुलैठी रखिए, धीरे-धीरे इसे चबाते रहिए, इसका रस चूसते रहिए, खांसी में बहुत ही जल्दी आराम मिल जाएगा आपको। अब आप लेंगे दो इंच का अदरक का टुकड़ा। अदरक जो है ना केवल सर्दी खांसी जुकाम में फ़ायदेमंद होती है बल्कि ये आपको और भी बहुत सारी बीमारियों से बचाती है। अदरक का सेवन करने से फैट तेज़ी से बर्न होता है, ये आपकी स्किन के लिए भी अच्छी होती है, आपके पेट के लिए भी अच्छी होती है। तो अब आपको इन सभी चीज़ों के साथ कुछ खास चीज़ें इसमें और डालनी होंगी। तो चलिए देखते हैं इस ड्रिंक को हम कैसे तैयार करते हैं। तो यहाँ पर हमने गैस पर एक बर्तन रखा जिसमें दो कप डाल दिया है पानी और पानी को हमें उबलने देना है। जब पानी उबल जाएगा तो हमें इसमें अदरक को घिस कर डाल देना है। अगर आप डॉक्टर की दवाई लेते लेते बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं लेकिन फिर भी आपको सर्दी खांसी जुकाम में, गले के दर्द में आराम नहीं मिल रहा है, बलगम की बहुत समस्या हो रही है, आप ढंग से सो नहीं पाते हैं, तो ये नुस्खा आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अदरक डालने के बाद जो लौंग, काली मिर्च, पीपली हमने कूट के तैयार की थी वो मैंने इसके अंदर डाल दी है।
अब यहाँ पर मैंने ली है आधा से एक इंच दालचीनी, जिसे छोटे-छोटे टुकड़ों में करके इसमें डाल दिया है। दालचीनी ना केवल आपके खाने के स्वाद को बढ़ाती है बल्कि ये हेल्थ के लिए भी बहुत लाभदायक होती है। अब आपने क्या करना है, जो मुलेठी ली थी उसे चाहे तो आप साबुत डाल दें या मेरी तरह इस तरह छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़कर इसे डाल सकते हैं।
अब यहाँ पर आपको इसमें डाल देने हैं सात आठ तुलसी पत्ते। तुलसी पत्ते सेहत के लिए लाभदायक होते हैं, सर्दी खांसी जुकाम तो दूर करते ही हैं, साथ ही आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करते हैं। कभी-कभी हमारे घर में बच्चे हों या बड़े, उन्हें इतना सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है कि बहुत तरह-तरह की दवाइयाँ हम उन्हें दिला देते हैं, लेकिन फिर भी कोई फ़ायदा नहीं होता। तो एक बार ये ड्रिंक बनाकर आप उन्हें पिलाकर देखिए, सच मानिए बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। साथ ही इस ड्रिंक को पीने से इम्यूनिटी बूस्ट होगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी। अब आप इसे बहुत ही अच्छे से उबालेंगे। इसे लगभग तब तक आपको पकाना है जब तक कि ये जो पानी है ना आधा ना रह जाए, ठीक है। तो इसे अच्छे से उबलने दीजिए। इस ड्रिंक को बनाने में हमने सारी चीज़ें ऐसी इस्तेमाल की हैं जो एकदम नेचुरल हैं और बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा दिलाने में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल भी हैं।
अब आप देख सकते हैं ये जो ड्रिंक है उबलते उबलते आधा रह गया है।
तो बस अब गैस का फ्लेम ऑफ करें और इसे हल्का सा ठंडा करें। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, आपको इसे गुनगुना ही सेवन करना है। लेकिन इसे सेवन करने से पहले इसमें एक चीज़ हम और ऐड करेंगे। यहाँ पर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच शहद।
देखिए खांसते खांसते गले में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है, चुभन होती है, तो इस समस्या को, खराश को दूर करेगा शहद।
तो एक कप इस चाय में आप डाल देंगे एक चम्मच शहद। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर देंगे। जो लोग शहद नहीं डालना चाहते वो इसे बनाते समय इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल सकते हैं। और जो डायबिटीज़ पेशेंट हैं वो दोनों ही चीज़ें अगर इसमें नहीं डालना चाहते, शहद और गुड़, तो उसे स्किप कर सकते हैं। अब ये सौ फ़ायदों वाली चाय हो चुकी है बनकर तैयार। इसका सेवन कैसे करना है वो बताती हूँ। देखिए आप इसे दिन में एक बार इस तरीके से बनाकर रख सकते हैं और सुबह और शाम दोनों टाइम इसे ले सकते हैं। लेकिन जब आप इसे पियेंगे तब इसे हल्का सा गर्म कर लेंगे। आपको सुबह और शाम दोनों टाइम इसको खाना खाने के एक घंटे बाद आधा आधा कप पीना है और इसके एक घंटे बाद तक आपको कुछ खाना पीना नहीं है। आप दो दिन इसे पी लीजिए, सच मानिए सर्दी, खांसी, जुकाम, बलगम सारी समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।